हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको दिल्ली पुलिस की ऐसी जाबाज महिला के बारे में बताऊंगा जिन्होंने छिहत्तर बच्चों को अकेले बचाया और उनको इस महान और साहस भरे काम के लिए आउट ऑफ टर्न प्रमोशन भी मिला है। दोस्तों दोस्तों ये पूरी जानकारी देने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस दिल्ली पुलिस की जाबाज महिला के बारे में। दोस्तों, देश की राजधानी दिल्ली के समयपुर बादली पुलिस थाने में तैनात एक महिला हेड कांस्टेबल को आउट ऑफ टर्न प्रमोशन दिया गया है। हेड कांस्टेबल को उनकी कार्यनिष्ठा और ईमानदारी को देखते हुए उच्च अधिकारियों ने आउट ऑफ टर्न प्रमोशन देने का फैसला किया। महिला हेड कांस्टेबल seema dhaka ने छिहत्तर बच्चों को ढाई महीने में ही ढूंढ निकाला। इसके चलते ही उन्हें प्रमोशन का निर्णय दिल्ली पुलिस ने लिया। दोस्तों, seema dhaka ने जिन छिहत्तर बच्चों को ढूंढा है उनमें छप्पन की उम्र चौदह साल से भी कम है। Delhi police commissioner S N Srivastava ने seema dhaka को आउट ऑफ टर्न प्रमोशन देने की घोषणा की। इंसेंटिव स्कीम के तहत उन्हें प्रमोशन दी गई है। इस स्कीम के तहत Seema out of turn promotion पाने वाली दिल्ली पुलिस की पहली कर्मचारी बन गई हैं। सीमा के मुताबिक उनके लिए सबसे चुनौतीपूर्ण मामलों में से एक इसी साल अक्टूबर में पश्चिम बंगाल से एक नाबालिग बच्चे को छुड़ाना था। पुलिस दल ने नावों में यात्रा की और बच्चे को खोजने के लिए बाढ़ के दौरान दो नदियों को पार भी किया। दोस्तों, seema dhaka ने कहा कि उसने दिल्ली, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा और पंजाब के बच्चों को बचाया है। वह महीनों से ऐसे मामलों पर काम कर रही थी और कहा कि उसके वरिष्ठों ने उसे और अधिक मामलों को सुलझाने और परिवारों की मदद करने के लिए प्रेरित किया। दोस्तों, seema dhaka ने कहा कि मेरे सीनियर्स और टीम के सदस्यों ने मुझे यह प्रमोशन दिलाने में मदद की है। मैं एक मां हूं और कभी नहीं चाहती कि कोई अपना बच्चा खोए। हमने बच्चों को बचाने के लिए लापता रिपोर्ट पर हर दिन चौबीस घंटे काम किया। दोस्तों, seema dhaka ने बताया कि उनके लिए सबसे चुनौतीपूर्ण मामलों में से एक इसी साल अक्टूबर में पश्चिम बंगाल से नाबालिग बच्चों को छुड़ाना था।
पुलिस दल ने नावों में यात्रा की और बच्चों को खोजने के लिए बाढ़ के दौरान दो नदियों को पार किया। लड़के की मां ने दो साल पहले शिकायत दर्ज की थी, लेकिन बाद में अपना पता और मोबाइल नंबर बदल दिया। हम उसे ट्रेस नहीं कर सकते थे, लेकिन जानते थे कि वे पश्चिम बंगाल से हैं। तलाशी अभियान शुरू किया गया। हम एक छोटे से गांव में गए और बाढ़ के दौरान दो नदियों को पार किया। हम किसी तरह बच्चों को उसके रिश्तेदारों के पास से छुड़ाने में कामयाब रहे। दोस्तों, ये एक्सपीरियंस seema dhaka ने मीडिया के साथ शेयर किया। दोस्तों, पुलिस कमिश्नर ने उम्मीद जताई है कि इंसेंटिव स्कीम के तहत अन्य पुलिसकर्मियों को भी गुमशुदा बच्चों को तलाशने के लिए प्रेरणा मिलेगी। दोस्तों, seema dhaka मूल रूप से उत्तर प्रदेश के बड़ौत की रहने वाली हैं और उनका ससुराल शामली जिले में है। सीमा के परिवार में ज़्यादातर लोग टीचिंग प्रोफेशन से जुड़े हुए हैं और वे खुद टीचर बनना चाहती थी। टीचर बनने की तैयारी के बीच उन्होंने delhi police में अप्लाई कर दिया और उनका सिलेक्शन भी हो गया। seema dhaka साल 2006 से delhi police में हैं और नागरिकों की सेवा कर रही हैं। दोस्तों, सीमा के पति अनीक ढाका भी पुलिस डिपार्टमेंट में हैं। सीमा के पिता एक किसान हैं और उनके भाई एक प्राइवेट जॉब करते हैं। सीमा को delhi police में मिलने वाले आउट ऑफ टर्न प्रमोशन से उत्तर प्रदेश के दो दो जिलों में ज़बरदस्त खुशी का माहौल है। लोग उन्हें और उनके परिजनों को फ़ोन पर बधाइयाँ दे रहे हैं। तो दोस्तों, आप लोगों का ऐसी जाबाज delhi police की महिला के बारे में क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह इसे शेयर करें ताकि और लोगों को भी इस जाबाज delhi police की महिला के बारे में पता चल सके और delhi police के लोगों को भी इसके बारे में पता चल सके और उनके मन में भी ऐसी ही प्रेरणा जगे। और कमेंट बॉक्स में आप seema dhaka के बारे में जो भी अपने पॉइंट ऑफ व्यू लिखना चाहते हैं हमें लिखकर ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।